हाय एवरीवन, मैं Namu Malik आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी इस छोटी सी और प्यारी सी क्लास में, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं human blood से जुड़े हुए सारे सवालों के जवाब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपका रिवीजन एग्जाम से पहले बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है, तो लेट्स स्टार्ट, क्योंकि वीडियो हो सकता है बच्चा आपका 10 मिनट से थोड़ी ज़्यादा लंबी हो, क्योंकि मैंने सारे क्वेश्चन यहाँ पे रखे हैं। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला ही सवाल तुम्हारे सामने है। अब मैंने कई सारे क्वेश्चंस को ना एक जगह कर दिया ताकि आपको वीडियो छोटी सी भी लगे और आपके सारे क्वेश्चन भी हो जाए। तो मानव शरीर में रक्त की मात्रा कुल वजन के कितने परसेंट होता है? तो लगभग लगभग आपके टोटल वजन का सेवन परसेंट होता है। मनुष्य के जो आपका ब्लड है बच्चा, उसका जो पीएच मान होता है, ओके, वो आपका यानी कि पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, वो आपका होता है सेवन पॉइंट थ्री से लेकर सेवन पॉइंट फोर तक। यानी कि यहाँ से हम कह सकते हैं कि स्लाइटली आपका बेसिक सा होता है। वहां पर मैं नहीं जाऊंगी कि वो पूरा पैराग्राफ बचा सेवन से नीचे होगा तो सेवन से ऊपर, उस पर अभी नहीं बात करेंगे। Quantity of blood in human body अगर हम लीटर्स में बात करें तो आपकी पांच से छह लीटर के आसपास, कहीं कहीं आपको बच्चा पांच लीटर भी मिल सकता है, ध्यान रखना। महिलाओं में आधा लीटर कम होता है, इसलिए तुम और तुम फिर भी कहते हो कि महिलाएं खून पीती है, तुमने ज्यादा खून पी रखा है, ओके। तो महिलाओं में आधा लीटर ये कम होता है, ये भी अपने आप में एक सवाल है। आगे चलते हैं। स्वस्थ मनुष्य को जो रक्त दाब होता है बच्चा, ब्लड प्रेशर होता है, वो एक सौ बीस पर अस्सी एम एम एच जी, एच जी का मतलब यहाँ पे पारा है, ध्यान रखेंगे। आगे है रक्त के अध्ययन को क्या कहता है, तो क्या कहा जाता है, तो हेमेटोलॉजी कहा जाता है। और रक्त के निर्माण की जो प्रक्रिया, प्रोसेस जो होता है, कहां पर होता है मैम? बोन मैरो में होता है, हमने तो ये सुना है। आगे क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये देखना कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, फिर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि बच्चा आपके सारे क्वेश्चन पी वाई क्यू है, यानी कि पहले पूछे जा चुके हैं। हीमोपोइसिस जो है वो रक्त के निर्माण की प्रक्रिया को कहते हैं। रक्त के कितने भाग होते हैं, तो मैम यहाँ पर ना ब्लड के दो भाग होते हैं, वन इज प्लाज्मा जो कि आपका लगभग पचपन से साठ परसेंट के आसपास होता है, एंड दूसरा आपका क्या है, आपका कॉर्पसकुलर, जिसमें आपका आरसीबीज होती है, जिनका ये वैज्ञानिक नाम लिखा हुआ है एरिथ्रोसाइटस। उसके अलावा वन परसेंट के आसपास आपका क्या होता है, प्लेटलेट्स होती है, डब्ल्यूबीसीज होती है, इनको आप आरबीसी कहते हो सबसे ज्यादा, है ना। एक सौ बीस दिनों का इनका कार्यकाल होता है, ध्यान रखेंगे। आगे आपके सामने है प्लाज्मा से फाइब्रोजन को निकाला जाता है तो शेष प्लाज्मा क्या कहलाता है, तो बच्चा ये कहलाएगा आपका सीरम, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा, सीरम। हिपेरिन क्या है, हिपेरिन मैम हमारे शरीर के अंदर जो ब्लड होता है उसको जमने नहीं देता है। आगे चलो, आगे आपका क्या आ जाएगा, रक्त से आरबीसीज को जब निकाला जाता है, ठीक है, रक्त से आरबीसीज को जब निकाला जाता है तो शेष भाग आपका क्या बचेगा बच्चा, जब रक्त से आप आरबीसीज को निकाल दोगे, दो भागों में, एक प्लाज्मा है, एक आपका ज्यादातर भाग क्या है आरबीसी का है, और वन परसेंट के आसपास आपका डब्ल्यूबीसी और आपके प्लेटलेट्स हैं। तो जब आरबीसी को निकाल दोगे तो क्या बचेगा, आपका प्लाज्मा यहां पर बचेगा, ठीक है।
आरबीसी का काम क्या होता है मैम? ऑक्सीजन का परिवहन करना है। आरबीसी का निर्माण बोन मैरो के अंदर यानी कि अस्थि मज्जा के अंदर होता है। साइंटिफिक नेम एरिथ्रोसाइट जो आगे आपका आएगा भी, और मैंने अभी अभी उस फोटो में बताया भी है, रोक के एक बार देख लेना। इसकी खोज किसने की थी? एंटोनी लेवेन होक ने। बहुत पूछा जाता है, तो ये आपका पोज करके एक बार नाम जरूर देख लेना। आगे आपके सामने प्लाज्मा का रंग जो है वो कैसा होता है, तो ये आपका हल्का पीला पीला सा होता है, जो आपने अभी अभी फोटो में देखा है बच्चा। पीला पीला क्यों होता है ये सवाल बहुत पूछा गया है, और उससे पहले भी मैंने करवाया था और मैंने एक बच्चा का कमेंट भी देखा था, वहां बिल्ली लिखा हुआ था, है ना। चलो, तो ड्यू टू आपका बिलीरुबिन जो आपका होता है पीलिया का कारण, अगर आपके ब्लड में ये वाला जो बिलीरुबिन है ये बढ़ जाता है ना, सेल्स बढ़ जाती है, तभी तो आपका पीलिया बच्चे को सबसे ज्यादा होता है, जो नवजात शिशु होता है ना, तो पीलिया का कारण जिसकी वजह से आपका लीवर पे सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, ध्यान रखना। भ्रूण अवस्था में आरबीसीज का निर्माण आपका कहाँ होता है? I don't know ये दिख रहा है क्या आपको? भ्रूण अवस्था में आरबीसीज का निर्माण कहाँ पर होता है? आपका बच्चा यकृत यानी कि लीवर में होता है। इसका विनाश भी आपका लीवर या फिर स्प्लीन दोनों ही आपका सही आंसर होगा, वहां पर होता है। जीवन काल 120 दिन का होता है आपका। आरबीसीज का जीवन काल कितना होता है मैम? 120 दिन, लगभग लगभग एक से चार, चार से आठ के आसपास आपका डब्ल्यूबीसी का होता है। एक से दो हफ्ते या फिर आठ से दस दिन के आसपास आपका किसका, प्लेटलेट्स का होता है। ये चीज ध्यान रखेंगे। आरबीसीज के कब्र गृह को क्या कहते हैं? What is the tomb, ठीक है, ऑफ आरबीसीज, तो आपका स्प्लीन, दोनों सेम ही है बच्चा, हिंदी इंग्लिश में लिखे हुए हैं। मानव शरीर में ब्लड बैंक ऑफ आरबीसी किसे कहा गया है? तो स्प्लीन यानी कि पलीहा, ठीक है, स्प्लीन यानी कि पलीहा को कहा गया है ब्लड बैंक ऑफ आरबीसीज। आगे चलते हैं, पहाड़ों पर जाने से आरबी की जो आरबीसीज जो अपने अंदर है उनकी संख्या, अच्छा डेंगू हो जाता है ना, डेंगू में आपने देखा होगा, डेंगू में कौन सी चीज पर सबसे ज्यादा फर्क पड़ता है, सबसे ज्यादा तेजी से क्या चीज गिरती है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। पहाड़ों पर जाने पर आरबीसी की संख्या पर क्या फर्क पड़ता है मैम? ये ना बढ़ जाता है। आगे चलते हैं, सोते समय आरबीसी की संख्या पर क्या फर्क पड़ता है? ये मैम कम हो जाती है। कौन सा विटामिन रक्त का थक्का, विटामिन और प्रोटीन दो सवाल आएंगे, तो यहाँ पर विटामिन वाला पूछा है, विटामिन वाले मैंने वीडियो में भी आपको करवाया था। कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनने में मदद करता है मैम? विटामिन के। रक्त समूह की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। रक्त समूह बच्चा चार समूह देखे होंगे ना, ए बी और फिर आपका ए बी और ओ, चार ग्रुप। ये पार्ट नहीं है, ये ग्रुप है, ब्लड ग्रुप है। जैसे मेरा आपका ए है, ठीक है, मेरे भाई का ओ है, आपका भी कुछ होगा। <laughs> आगे चलो, आर एच तत्व, ठीक है, आर एच फैक्टर की खोज आपके कार्ल लैंडस्टीनर ने ही की थी। कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही, मतलब वो सबका ग्रहण कर सकता है, आ जाओ भाई आ जाओ <laughs> जिसका मन करे वो आ जाओ। कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही रक्त समूह कहलाता है? ये आपका ए बी होता है बच्चा। सर्वदाता कौन सा होता है? इसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती है, इसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती है, इसमें एंटीजन पाए जाते हैं। तो कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही? और सर्वदाता की बात करें तो वो ओ हो जाएगा। ओ क्या हो जाएगा? सर्वदाता, भैया ये सबको दे सकता है। आगे चलो, रक्त समूह सर्वदाता रक्त समूह क्या, क्या कहलाता है क्योंकि कोई एंटीजन न होने के कारण। ओ में आपका कोई एंटीजन नहीं होता, इस वाले में आपने एंटीबॉडी देखी है अभी अभी। चलो आरसीबी की कमी से आरसीबी की कमी से कौन सा रोग होता है बच्चा? एनीमिया नामक रोग होता है। एड्स आपका एचआईवी एक वायरस जनित रोग है, रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है। रक्त में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात क्या होता है बच्चा? बहुत बड़ा, 600 और 1, 600 मतलब आरबीसी की ये लगभग अनुपात में संख्या होगी और एक आपका डब्ल्यूबीसी की। Number of RBCs determined by haemocytometer, ध्यान रखना आरसीबीज का जो नंबर है उसको मापने के लिए जो यूज किया जाता है हीमोसाइटोमीटर, सही जवाब हो जाएगा। आगे, मानव शरीर में किस अंग में रक्त नहीं पाया जाता? आपके कॉर्निया में रक्त नहीं पाया जाता, ठीक है, ध्यान रखना हमारी जो आंखें होती है उसका जो कॉर्निया पार्ट होता है उसमें रक्त आपका नहीं पाया जाता है। रक्तदाब किस यंत्र के द्वारा, रक्तदाब किस यंत्र के द्वारा आपका मान, मापा जाता है? ऑप्शन नंबर ए स्पाइग्नोमैनोमीटर के द्वारा आपके पी, रक्तदाब को, ब्लड प्रेशर को जो है वो मापा जाता है। डब्ल्यूबीसी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो डब्ल्यूबीसी का वैज्ञानिक, देखो ये तो आरबीसी का हो गया आपका, ठीक है, ल्यूकोसाइट्स आपका क्या हो जाएगा, ये प्लेटलेट्स का हो जाएगा, नीचे आगे बात करेंगे। ल्यूकोसाइट्स जो है वो डब्ल्यूबीसी का एक वैज्ञानिक नाम है। डब्ल्यूबीसी का जीवन काल आपका कितना होता है? दो से पांच दिन के आसपास, कहीं कहीं आपका एक से चार दिन भी लिखा मिलेगा, घबराना बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। आगे देखते हैं, मानव शरीर के रक्त में सबसे ज्यादा डब्ल्यूबीसी कौन सी पाई जाती है? अब यहां पर इसको पोज करके बच्चा देखना, ये डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स है, सबसे ज्यादा जो पाई जाती है वो आपकी, देखो सबसे ज्यादा जो आपकी पाई जाती है न्यूट्रोफिल्स पाई जाती है, ठीक है, ये रही आपकी न्यूट्रोफिल्स सबसे ज्यादा पाई जाती है, और सबसे कम जो पाई जाती है वो है आपका बेसोफिल्स, आगे क्वेश्चन आएगा, ओके। तो सबसे ज्यादा जो पाई जाती है that is neutrophils, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 65% के आसपास आपकी ये मिलेगी। मानव शरीर में, मानव शरीर के रक्त में सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी कौन सी होती है? That is monocytes, ठीक है, that is आपकी मोनोसाइट सबसे बड़ी, यहाँ पे फिगर में आप देख सकते हो उसको आराम से। और अगर हम बात करें सबसे छोटी तो लिम्फोसाइट आपकी सबसे छोटी होती है, ये मैंने आपका यहाँ पर लिखा हुआ है। रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता हमें कौन प्रदान करता है? आपका सही जवाब हो जाएगा डब्ल्यूबीसी, और उसी का ल्यूकोसाइट जो होता है वो वैज्ञानिक नाम होता है। एलर्जी से निपटने के लिए डब्ल्यूबीसी कार्य करता है, उसका कौन सा हिस्सा बच्चा जो अभी आप देख रहे हो बेसोफिल्स मैम, ठीक है, कौन सा हिस्सा काम करता है उसका? बेसोफिल्स काम करता है, उसका पार्ट जो आपने अभी वहां पर देखे हैं। आगे आपका क्या है, जीवाणु से निपटने के लिए डब्ल्यूबीसी का कौन सा हिस्सा कार्य करता है? न्यूट्रोफिल्स आपका कार्य करता है। प्रोटोजोआ, ठीक है, या फिर आपके वायरस से निपटने के लिए डब्ल्यूबीसी का कौन सा हिस्सा कार्य करता है? एसिनोफिल्स, ठीक है, आपने एसिनोफिल्स नहीं देखा शायद, है ना, एसिनोफिल्स आपका ये रहा बीच वाला एसिनोफिल्स, बेसोफिल्स हो गया, मोनोसाइट्स हो गया, ठीक है, लिम्फोसाइट्स और आपका ये न्यूट्रोफिल्स। चलो आगे चलो, कहाँ है ये रहा। मनुष्य के रक्त में human blood में डब्ल्यूबीसी की कमी को क्या कहते हैं? आप कहेंगे बच्चा ल्यूकोपीनिया, ध्यान रखना ल्यूकोपीनिया डब्ल्यूबीसी की कमी को कहा जाता है। आगे चलते हैं, human blood में डब्ल्यूबीसी के बढ़ने, जिसके बढ़ने के कारण हमें कई बार क्या हो जाता है बच्चा, ब्लड कैंसर का सबसे बड़ा खतरा होता है। तो डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स के बढ़ने के कारण आपका क्या, उसको क्या बोला जाता है? ल्यूकेमिया बोला जाता है। मनुष्य के रक्त में डब्ल्यूबीसी बढ़ने से कौन सी बीमारी हो जाती है? ब्लड कैंसर हो सकती है। प्लेटलेट्स यानी कि जिनको बिंबाणु भी हिंदी में बोला जाता है, उसका वैज्ञानिक नाम देखो, दो आपने देख लिए, तीसरा ये है बच्चा थ्रोम्बोसाइट, ठीक है। प्लेटलेट्स का निर्माण आपका कहाँ पर होता है? आपका आरबीसीज का जहां पर होता है मैम, अस्थि मज्जा यानी कि आपका बोन मैरो। आगे चलते हैं, प्लेटलेट्स का जीवन काल आठ से दस दिन, कहीं कहीं आपका दो हफ्ते के आसपास भी मिल सकता है बच्चा, ध्यान रखना, ठीक है। आगे प्लेटलेट्स की संख्या का बढ़ना क्या कहलाता है? थ्रोम्बोब्लास्टिक, मतलब बच्चा ब्लास्ट हो गया इसके वैज्ञानिक नाम में, है ना। बहुत ही इजी है आपके लिए याद करना। इनमें से संख्या के हिसाब से कौन सबसे ज्यादा सही है? तो संख्या सबसे ज्यादा आपकी आरबीसीज की होती है, फिर प्लेटलेट्स और बच्चा फिर आपका डब्ल्यूबीसी यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। मानव के रक्त में सबसे ज्यादा पाए जाने वाली कोशिका कौन सी है? आरबीसीज है। मानव रक्त में सबसे कम पाया जाने वाला आपका डब्ल्यूबीसी है, क्योंकि दूसरे नंबर पर आपका क्या होगा? प्लेटलेट्स होंगी, ठीक है। आगे चलो, मानव रक्त की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है मैम? डब्ल्यूबीसी सबसे बड़ी होती है, और सबसे छोटी की बात करें तो वो आरबीसी आरबीसी हो जाएगी, यानी कि रेड ब्लड सेल्स हो जाएगी। आगे को, कॉकरोच का रंग कैसा होता है, ये भी आपके कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है बच्चा। तो कॉकरोच का जो रक्त का रंग होता है मैम वो सफेद होता है, किसी दिन मार के देखना कॉकरोच को, किसके कारण होता है? जैसे अपना लाल होता है, किसके कारण? केचुए का आपका लाल होता है, किसके कारण होता है मैम? ये हीमोग्लोबिन की मात्रा के कारण हमारा जो ब्लड का रंग होता है वो लाल होता है। और अगर व्हाइट आपसे पूछा गया है तो हीमोलिम्फ के कारण, हीमोलिम्फ के कारण आपका जो कॉकरोच होता है उसका कलर जो होता है वो व्हाइट होता है रक्त का। ऑक्टोपस का रक्त बहुत पूछा जाता है, कैसे रंग का होता है? नीले रंग का होता है, आपने मूवीज में बहुत बार देखा होगा। रक्त के थक्के जमने में मुख्य प्रोटीन की अगर हम बात करें दैट इज फाइब्रोजेनन, ठीक है, फाइब्रोनोजन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पर रक्त के थक्के जमाने वाला मुख्य ये प्रोटीन है, ठीक है। थक्का नहीं जमने देता शरीर के अंदर हिपेरिन, बाहर आपका कौन सा यूज करता है? विटामिन के। हमें बाहर जब ब्लड निकलता है तो बच्चा वो निकलता ना रहे, आपका एक खुरंड बोलते हैं हमारे इसमें, तो जम जाता है वो चाहे वो विटामिन के की वजह से। ओके, आगे देखिए, किसकी उपस्थिति के कारण रक्त शरीर के अंदर नहीं जमता है? हिपेरिन के कारण मैम नहीं जमता जमता है। एंटीबॉडी कितने प्रकार की होती है? एंटीबॉडी दो प्रकार की होती है, antibody A, antibody B. Antigen कितने प्रकार के होते हैं मैम? दो प्रकार के होते हैं, एंटीजन ए, एंटीजन आपका बी। आगे चलिए, एंटीजन कितने प्रकार के होते हैं? सेम वही बच्चा, दो आपका सही जवाब हो जाएगा। ब्लड ग्रुप की थोड़ी सी बात हो गई। डब्ल्यूबीसी का निर्माण कहां पर होता है? अस्थि मज्जा में होता है। डब्ल्यूबीसी हो गई, प्लेटलेट्स हो गई यानी कि बिंबाणु जिनको आप बोल रहे हो, आरबीसी हो गई, इनका निर्माण जो है वो आपका बोन मैरो के अंदर होता है। रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते हैं। कई बार कुछ लोगों की किडनी बिल्कुल खराब हो जाती है ना बच्चा, तो वो आपका ब्लड को साफ नहीं कर पाते, तो उनकी डायलिसिस बहुत बार आपका जाते होंगे, हफ्ते में दो दो तीन तीन बार आपका वो जाते हैं, ठीक है। डायलिसिस कहते हैं, इस पर निशान लगा लो, डायलिसिस कहते हैं। किस रुधिर वर्ग में, किस ब्लड ग्रुप में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता? तो एंटीजन नहीं पाया जाता ग्रुप ओ में नहीं पाया जाएगा। बाय चांस पूछ ले एंटीबॉडी नहीं पाई जाएगी तो एंटीबॉडी ए में नहीं पाई जाएगी। अब आगे के दो तीन क्वेश्चन है वो इसी चार्ट से रिलेटेड है, इसको देखो और आपको सारा आंसर यहां पर मिल जाएगा, ठीक है। जैसे किस ब्लड ग्रुप में एंटीबॉडी आपकी नहीं पाई जाती, मैम एंटीबॉडी नहीं पाई जाएगी, ए बी में नहीं पाई जाएगी। अगले का सवाल क्या, उत्तर क्या हो जाएगा, ए बी। रक्त में कितने प्रतिशत प्लाज्मा होता है मैम? पचपन से साठ परसेंट हम अभी देखकर आपका आए हैं। रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है? रक्त में लोहा। अगर ऑप्शन में सोना नहीं है तो आपका लोहा सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर आपका सोना भी है तो आपको दोनों पे आंसर लगाना पड़ेगा, यानी कि मैम उपयुक्त दोनों आपका। रक्त जमने के किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? मैम कैल्शियम की सबसे अच्छी, सबसे ज्यादा भूमिका रक्त के जमने में आपकी कैल्शियम धातु की होती है। आगे अस्थि मज्जा में किस ऊतक से रक्त का निर्माण होता है? तो ये आपका हिमेटोपाइटिक, ठीक है, हिमेटोपाइटिक ऊतक यानी कि हाँ, हिमेटोपाइटिक टिश्यू के कारण आपका अस्थि मज्जा के कारण आपका रक्त का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। अब थैंक यू सो मच बच्चा, कोशिश की है मैंने आपको सारे सवाल ताबड़तोड़ स्पीड से करवाने की। आप इसको दोबारा देख लेना, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन गलत हुआ है तो उसको जरूर दोबारा से ठीक करना। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी टेन मिनट की क्लास है एंड मतलब तेरह मिनट की हो गई। Thank you so much everyone, मिलते हैं अगले किसी ऐसे ही बेहतरीन से टॉपिक से। आप भी सजेस्ट करिए, आप भी सजेस्ट करो कि मैम इस टॉपिक पे और बना दो, क्योंकि मैंने बहुत सारे टॉपिक पे बना रखी है, फिर भी आप उनको मांग रहे हो बच्चा। तो एक बार ten minute show by Namu ma'am एक बार जरूर देखिए बच्चा, आपके बहुत सारे टॉपिक डल चुके हैं, है ना, या फिर उस टॉपिक का नाम उठाइए बाय NAMU MA'AM, आपका हो जाएगा। ओके, आपको वो मिल जाएगा। एंड मेरी क्लास होती है डेली शाम को छः बजे SSC wallah यूट्यूब चैनल पे MTS के लिए, वो भी आप देखना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। Take care everyone, bye bye, love you and thank you so much. जय हिंद।